हेलो दोस्तों नमस्कार मैं कित पाल आप सभी का स्वागत है अंकित अगेडमी 2.0 में दोस्तों आज हम बात करेंगे BPSC TRE 4.0 की सटीक रणनीति क्या है कैसे हम उस एक्जाम को क्रैक कर सकते हैं क्योंकि TRE 3.0 का रिजल्ट आ गया है और अब TRE 4.0 का नोटिफिकेशन बहुत जल देखने को मिलेगा बहुत ज़्यादा संख्या में अपकी बार बच्चे TRE 4.0 में अपलाई करेंगे इसलिए ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप सभी को इससे देखना जरूरी है उन सभी जामों से ज्यादा टॉफ होगा क्योंकि पता है फर्स्ट और सेकेंड में जो है उसके साथ में जो थर्ड एक जाम सुए वहां पर जो भी कंपडिशन रहा होगा उसकी अपच्छा आपकी बार संख्या में बच्चे जादा है और उसके साथ-साथ में जो है यहां उनके लिए यह बड़ी भरती भी होगी अब दिखिएगा सबसे पहले हम यहां पर सेवन इस्टेटी क्या क्या चीजों को फॉलो करना है एक यह चीजों को हम समझाएंगे आपको जल्दी से भाग रहा नहीं यह वीडियो में आपको लास तक बने रहना है दिखिएगा पह ग्यान होगा तभी आप इस एक्जाम के हर एक जो भी टॉपिक को आप उन्हें तयार कर पाओगी और नहीं तो फिर आपका होता क्या है लास्ट में वह बच्चे उस टॉपिक को छोड़ देते हैं जो उनके लिए बहुत होता है जिनसे कोशन पूछे जाते हैं इसलिए वह कौन से टॉपिक से हमें पढ़ने हैं बस आपको सुलैबस ही पढ़ना है सुलैबस से आउट कुछ भी नहीं पढ़ना क्योंकि एक्जाम में जो सुलैबस से ही आता है तो आपको सुलैबस को बहुत अच्छे से अंडेस्टेंड करना है जो मैंने पहले आपको यहां पर बत और कितने श्रास नाता है यह वह संदये को आपको स्थाइंट होना चीए मैं आपको बता दे रहा हूं यहां पर की जहां पार्टन इसका मार्क होता यहां पे टोटल मार्क होता तो यह हो गया इसका एक्जाम पैटर्न और आपको इंजाम पैटर्न को बहुत अच्छे से समझना है तो आपको समझ में आ गया होगा है चलिए अब आगे में बढ़ते हैं यहां पर दिखेगा तीसरा नमर है पर आपको यहां पर बनाते हैं तो फिर आपको यह सफलता दिलाएगा आपके करना है मतलब उसे हमें रेफर करना है मतलब वहां पर आपको आईसी ही मेटेरियल को आप लो जो आपके लिए इंपरटेंट हो ना कि वैसे अनावस्सक्टीजों को पढ़िए अन्थाव हम तो बहुत सारी चीजों को पढ़ सकते थे हैं तो जो हमें सफलता में हमारे वो help करें तो ये चीज़े आपको ध्यान देनी की जरूरत है तो आपको ये जो है creative study material ज्वारी यहां पर referring to quality study material को आपको लेने हैं और अच्छे से यहां पर इन्में prepare करना है कैसे यह हो गया चौता नंबर हो गया पाच्वा नंबर है दोस्तों utilizing mock test and the online practice यहां पर utilizing करना है mock test and online practice जो online practice है और उसके साथ साथ में mock test है इसे हमें भी solve करना है ऐसा नहीं कि हमने पढ़ाई कर लिया पुरा revision हो गया सारी चीज़े हो गए अगर हमने वहां पर test नहीं दिया तो इसका मतलब कुछ नहीं कि आपने test देना बहुत जरूरी होता है कि हम भी आप score कर रहे हो mark test paper से हमें यह चीज़ों को बहुत ज़्यादा चीज़े होती है जो assessment करते हैं exam से पहले तो अपने आपको exam से पहले जांचना परखना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हम अपने आपको जांचते परखते नहीं है तो फिर वहां पर exam में आपको कैसे क्वालिफाई कर जाएंगे confidence आपके अंदर कैसे आएगा और कैसे अपनी कम्यों को आप सुधार पाऊगे तो मार्क टेस्ट और उसके साथ साथ में यहां पर आपको जो है यह test book यह सारी चीज़ों को आपको solve करना है ठीक है online practice जितना भी हो सके आप online practice और मार्क टेस्ट ल आपने time को management करिए manage करिगे कि कैसे हमें सुबह morning में किस subject को पलना दूपार में किस को पलना, साम को कब पलना, रात को पणना उन्हें आप manage करिए और इस ताइम को जो है उसी subject को हैं आपके subject, उन subject को schedule के पे बात दीजे उनको ठीक है अपने एक plan बना लेगिए कि हम इस subject को बात देजिए, हमको इसे समय पे पढ़ना है और अपने time को जादा से जादा study पे देजिए, बाकी चीजों को ignore कर दीजिए, mostly जो नहीं ऐसा लगता आपके लिए आवस्यक ने, उन्हें ignore कर दीजिए यही होता है time management और आपको मेहनत जादा से जादा करके यहाँ पे अपने आपको success जोना है तो इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना है time management और दूसरी चीज़ है reduction यहाँ पे stress reduction, stress नहीं लेना है बहुत तनाव नहीं लेना रही है, यार मैं कैसे करूँगा आपके बार यह होगा, वो होगा, ऐसा होगा कोई news सुन लिया, कोई और चीज़, वो बहुत तनाव में हो गए यह fail हो गया था, ऐसे हो गया था आपको ऐसा कुछ नहीं समझना है आपको बिलकुल महनत करनी है आपको stress बहुत ज़्यादा तनाव में नहीं रहना है अगर आप free man से करोगे, तो सभी आप exam को crack कर पाओगे बहुत तनाव में रहोगे, बहुत stress में रहोगे तो वहाँ पे आप exam को crack नहीं कर सके के कुछ जितनी चीज़ आप पढ़ोगे ना उस सारी चीज़ भूल जाएगी आगे दिखते हैं यहाँ पे सात्मा जो सबसे last और सबसे most important है यहाँ पे आपको इसको जानना बहुत जरूरी है तो मतलब हमारे कहने का मतलब हम तो पढ़ते चले जारे कोई एक बुक पढ़ लेने से आप महान नहीं हो जाते एक बुक को दस बार पढ़ लेने से आपकी महानता उसमें है तो इसलिए आपको जो है वहाँ पे बुक को जो भी जीज़ें पढ़ रहे हो आईनलाइन या आउफलाइन कहीं से भी कोई चीज़ें पढ़ रहे है आप उन्हें रिवीजन तो स्योर करिए रिवीजन करिए एक बार नहीं बल्कि 10 बार करिये रिवीजन जादा से जादा जितना revision करेंगे जितनी practice करेंगे और वहाँ पे अपना re-evaluation करेंगे कि मतलब हमारा कितना वहाँ पे marks आ रहा है कितनी कितनी अच्छी चीज़े हमारी तयार हो गई है अपना आपका assessment करोगे तो चीज़े बहतर होंगे तो यही जाकर कि आपको exam में सफल दिलाएगा तो यह जो है आपको जो मैंने 7 tips बताया यहाँ पे 7 tips जो मैंने बताया इसे आपको अगर follow करेंगे तो आप sure है कि BPSC TRE 4.0 में आप वहाँ पे कर लेंगे हम बहुत जल्द आप सभी के लिए एक वीडियो लेके आते हैं जिसमें BPSC TRE का जो है exam pattern और वहाँ पे उसका syllabus क्या है उसको हम detail में clear करेंगे बस आप सभी को चैनल को subscribe करके वेल आइकन प्रिस करना तक कि आप सभी को वीडियो जैसी आए आप सभी उस वीडियो को बाच कर पाएं थैंक्यों दोस्तों फिर से मिलते हैं आप सभी से एक नए वीडियो में